हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का मेरे आज के ब्लॉग में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे होंगे और स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आज है जी 16 अगस्त और मैं बना रही हूँ सुबह सुबह बच्चों के लिए टिफ़िन। बच्चे जा रहे हैं स्कूल और यहाँ पे मैंने बना रखी है भिंडी की सब्ज़ी और दो दो पराठे बना रही हूँ बच्चों के लिए। और मीठे में बना रखा है मैंने यहाँ पे कस्टर्ड, क्योंकि आदि ने बोला मम्मी मैं आज कस्टर्ड ले जाऊँगी स्कूल।
और अदिति ना घर में तो मीठा खाने के लिए मना करेगी, लेकिन स्कूल के लिए हमेशा बोलती है कि हाँ मुझे घर में स्कूल के लिए दे दो कुछ। कभी बोलती दलिया बना दो मम्मी, कभी बोलती हलवा बना दो। तो आज सुबह मतलब लेट हो गई थी और मुझे समझ में नहीं आया कि मीठा इतनी जल्दी क्या बनाऊँ। मैंने कहा कस्टर्ड बना लेती हूँ मैं और जल्दी से बन भी जाएगा। तो कस्टर्ड में मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल रखा है और थोड़ा डाला है मैंने अनार और बाकी फ्रूट मैं उसको ऐसे कट करके दे दूँगी।
फ्रूट में मैंने आदि को एक अमरूद दे दिया था काट के और ये हो गए है आदि का लंच बॉक्स तैयार। और अभी आदि हो रखी है तैयार और चलते हैं अब स्कूल। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं बाहर और अब मैं थोड़ा सा ना आप लोगों को सूर्य भगवान के दर्शन कराती हूँ। आदि को छोड़ के मैं आ गई हूँ और अब कर रही हूँ अमन के टिफ़िन की तैयारी। तो बच्चों की अलग अलग पसंद है। अमन ने बोला कि मैं भिंडी नहीं खाऊंगा तो मेरे लिए मम्मी आप ना चीनी के पराठे बना दो। तो यहाँ पे मैं वही बना रही हूँ, दो चीनी के पराठे बना दिए मैंने अमन के लिए। तो एक वो घर खाएगा और एक ले जाएगा स्कूल। और यहाँ पे मैं अमन का टिफ़िन कर रही हूँ तैयार। तो इसमें मैंने उसको एक पराठा दे दिया है और फ्रूट में मैंने उसको एक एप्पल दे रखा है काट के और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट दे रखे हैं, इसको मखाना दे रखे हैं, दो चार किशमिश दे रखे हैं। तो मैं अमन को छोड़ के आ गई थी और आजकल हमारे यहाँ ना तोरी भी लगनी स्टार्ट हो गई। तो दो तीन तोरी तो मैंने निकाल भी दी और फिर से ये तैयार हो रखी है यहाँ पे। तो घर में सब्जी भी हो गई है तैयार और अभी मैं आई और चाय पानी पिया और उसके बाद लग गई हूँ मैं अपने काम में। तो आज घर की बहुत सारी सफाई करनी है मुझे, क्योंकि चार पाँच दिन तक बच्चों की भी छुट्टी रही और हमेशा बारिश होती रही, तो घर का जो काम है ना वो ढंग से नहीं हो पाया। तो आज बाहर धूप लग रखी है थोड़ा ठीक ठाक और फिर मैं लग गई हूँ अपने घर की सफाई में। तो जो ये हमारा ड्राइंग रूम है ना, इसमें हम लोग कम बैठते हैं, लेकिन जब भी बैठते हैं बच्चे कुछ कुछ चीज़ मतलब जैसे खाते हैं ना, चिप्स।
या कुछ मीठा खा लेते हैं तो जो चीज़ नीचे गिर जाती है ना, उसमें ना जल्दी से बारीक वाली जो चींटी है ना, वो लग जाती है। और बारीक वाली चींटी मतलब अगर बैठो ना तुम पता नहीं चलता कहाँ पे, लेकिन जब काटती तभी पता चलता कि हाँ यहाँ चींटी है। तो आज मैं वही सोच रही, मैंने कहा मैं ढंग से सफ़ाई कर लेती और सोच रही थी कि अभी तो खैर बरसात है, लेकिन धूप लग जाती तो मैं ये सोफ़े वगैरह एक दिन बाहर ले जाती और बाहर सुखा के लाती, क्योंकि बरसात में ना थोड़ा सा सामान में ना हल्की सी नमी हो जाती है। और वैसे तो हमारा घर खुला है, दरवाज़ा खिड़कियाँ मैं हमेशा खुली रखती हूँ, सीलन वगैरह तो नहीं है अभी हाल फिल। और यहाँ पे झाड़ू मैंने सारे घर में मार ली है और अब मारना है मुझे पोछा और उसके बाद नहा धो के और सोच रही हूँ मुझे ना अभी घर के लिए कुछ सामान लेना था, दाल सब्जी वगैरह, टमाटर प्याज भी नहीं है अभी घर में। तो सोच रही हूँ जब आदि को लेने जाऊँगी ना बस स्टॉप में, उसी समय सामान लेके भी आऊँगी। तो सारे घर की सफाई हो गई है और लास्ट काम बचा है यहाँ पे डाइनिंग रूम वाला जो एरिया है, यहाँ पे पोछा बच रखा है अब। तो इसके बाद मैं नहाऊंगी और कपड़ों को देखती हूँ, आज धुलती हूँ या कल मशीन लगा लूँगी। और वॉशिंग मशीन मैंने बाहर बरामदे में रख रखी है और आज मैंने ना सबसे पहले बाहर की धुलाई कर ली है। तो अगर मैं बाहर मशीन लगाऊंगी अभी तो फिर पानी हो जाएगा बाहर और दोबारा मुझे धुलाई करनी पड़ेगी, इसलिए मैं अब कपड़े ना कल ही लगाऊंगी मशीन में। और दोनों बच्चे आ गए हैं स्कूल से और हम लोग खा रहे हैं यहाँ पे खाना। और खाना खाने के बाद हम लोग बैठ गए थे अपने रूम में और यहाँ पे बच्चे दिखा रहे थे कि मम्मी जो मैंने कल ड्राइंग बनाई थी उसको दिखा दो। तो अमन ने ये कल पंद्रह अगस्त था ना, तो भगत सिंह की ड्राइंग बनाई थी और परसों ये इसने हनुमान जी बनाए थे। तो बोल देता मम्मी मैं ड्राइंग बनाता हूँ तो आप दिखाया करो। तो बच्चों को थोड़ा खुश करने के चक्कर में दिखाना पड़ता है, और नहीं तो बोलता है कि नाराज़ हो जाता है कि हाँ मैं बनाता हूँ आप दिखाते इसलिए नहीं क्योंकि मैं अच्छा नहीं बनाता। मैंने कहा नहीं नहीं अच्छी बनाते तो ड्राइंग। और यहाँ पे शाम का टाइम हो रहा था, छः बज गए थे और बच्चों ने बोला मम्मी कुछ बना लो हमारे लिए। तो मैंने कहा मैंने गोलगप्पे ला रखे हैं, कब से पड़ रखे हैं वैसे ही, और मैंने कहा चलो आज गोलगप्पे चैलेंज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पुदीना और हरा धनिया लाया और थोड़ा अदरक डाल के चटनी बना ली थी और उसमें थोड़ा जीरा वगैरह भून के, और यहाँ पे इसके ऊपर मैंने बूंदी डाल ली है और बन गए यहाँ पे गोलगप्पे का पानी।
तो आलू मैंने मिक्स कर लिए हैं और इसमें डालती मैं थोड़ा सा मिर्च और थोड़ा नमक डालूँगी और थोड़ा डालूँगी चाट मसाला। तो चाट मसाले से ना स्वाद थोड़ा अच्छा आता है। तो यहाँ पे आदि ने बोला, मम्मी, मैं गोलगप्पे तल लूँ। मैंने कहा, चलो आप तब तक गोलगप्पे तल लो और मैं यहाँ पे बना रही थी पानी पूरी का मसाला। तो यहाँ पे हो गए हैं हमारे गोलगप्पे तैयार और अब बच्चे बोले, मम्मी, हम गोलगप्पे चैलेंज करते हैं। मैंने कहा, चैलेंज मत करो, इस चक्कर से तुम मतलब खा भी नहीं पाओगे और तुम्हारा मन नहीं भरेगा। तुम आराम से खा के और चैलेंज कभी दूसरे दिन करेंगे।